हेलो फ्रेंट्स एक बाफ्रेंट्स अब सभी का स्वागत है मेरे चैनल अबडेट वन पर फ्रेंट्स आज हम बात करेंगे कुछ अमेजिंग गॉड मुवीज के बारे में और टाइटेन मुवीज के बारे में लेकिन हर्कलीस फिर से अपने स्टेप फादर को हरा के वो किंडम वापस लेना चाहते है मुवी में क्यालास तक हर्कलीस अपने मक्षद में कामियाँ हो पाते है या फिर नहीं हो पाते हैं इसी को पर बेस करके ये complete movie बनी है, movie को IMDb rating देती है 10 में 4.2 Number 9, Clash of the Titans, movie को release की गए थी 2010 में और movie based है drama and fantasy activity के उपर movie की stories शुरू होती है, Parsius से, जिन्हें अचानक से पता चलता है कि Juice उनके पिता है, जोकी भगवान है और उनकी journey वहीं से शुरू हती है, movie बहुत ज़्यादा action और fantasy activity से भरी पड़ी है movie को IMDb rating देती है 10 में 5.8 Number 8, Journey to the West, Concurring the Demons movie को release की गए थी 2013 में और movie best है drama fantasy and action activity के उपर movie की story शुरू हती है, tank से, जोकी एफ बुद्धिस्ट मंक है और वो गाउं और शहर में घूमते रहते हैं कुछ demons को पकड़ने के लिए लेकिन last में उन्हें एक बहुत ज़्यादा खुंख्रा demon मिलता है जिन्हें मानने के लिए उन्हें बुद्धा का सहारा लेना पड़ता है movie इसी कपर बिसकर के बनी है movie को IMDb rating देती है 10 में 6.8 number 7, Immotals movie को release की गए थी 2011 में और movie best है drama fantasy and action activity के उपर movie की story शुरू हती है कुछ titans से जिन्हें बंदी बना कर रख दिया जाता है लेकिन कुछ bad people उन titans को आजात कर देते हैं और उन titans को हराने के लिए फिर से एक बार gods को अर्थ पर आना पड़ता है movie में क्या last दर उन titans को god हरा पाते हैं या फिर नहीं हरा पाते हैं इसी कपर बिसकर के ये complete movie बनी है movie को IMDb rating देती है 10 में 6 number 6, Who Kong movie को release की गए थी 2017 में और movie based on fantasy action activity के उपर movie की story शुरू होती है who kong and eric son se जो की immortal mountain में रहते हैं और अपनी civilization बनाते हैं लेकिन अचानक से ही god के bitter के कारण उन्हें अर्थ पर भेज़ जया रहता है और वो god की गुलामी को भी deny करते हैं इसी कबर बेस करके ये complete movie बनी है कि क्या last तक वो अपना kingdom फिर से वापस ले पाते हैं या फिर नहीं ले पाते हैं और इस movie को IMDb rating देती है 10 में 5.8 number 5, Hercules movie को release की गए थी 2014 में और movie based on fantasy action activity के उपर movie की story शुरू होती है Hercules से जो कि travel करते रहते हैं पांच दोस्तों के साथ अपने gold को सर्प परने के लिए लेकिन इसी बीच the king of Teresa help मांगते है Hercules से कि उनके kingdom को कोई खत्रा है और वो उस खत्रे से हमें बचाएं movie में कि लास्ट तक Hercules Teres kingdom को मदद देते हैं या फिर नहीं देते हैं और वो human eater बन जाते हैं इसी बीच कुछ humans उन titans को मारने का बेड़ा उठाते हैं और movie में कि लास्ट तक वो humans titans को हरा पाते हैं या फिर नहीं हरा पाते हैं इसी को बर्बिस करके ये complete movie बनी है movie को IMDb rating देती है 10 में 5.1 No.3 Warth of the Titan movie को release की गए थी 2012 में और movie best है fantasy action activity के ओपर movie के अगर हम बात करें तो movie actually Clash of the Titan की part 2 है और movie बहुत जादा hit भी हुई थी movie के story शूरू होती है इस बार Hades juice को बंदी बनाया रखता है और Parseas juice को छोड़ाना चाते हैं क्योंकि juice उनके पिताजी रहते हैं movie में क्या लास्ट एक परसेस अपने मक्षद में कामियाब हो पाते हैं या फिर नहीं हो पाते हैं इसी को बेस करके यह complete movie बनी है movie full of action proof है और fantasy activity से भरी पड़ी है और इस movie को IMDb rating देती है 10 में 5.7 नमबर 2 Gods of Egypt movie को release की गे थी 2016 में और movie best type fantasy action activity के ओपर movie की story शुरू होती है Harris से जिनकी राज सिंगासन में या फिर कह सकते हैं कि उन्हें राजा की उपादी देने के दिन ही set उनसे गदारी करते हैं और उन्हें बंदी बना लेते हैं even उनकी आँखों की power भी ले लेते हैं movie में क्या last तक Harris फिर से अपने God के सिंगासन को प्राप्त कर पाते हैं या फिर नहीं कर पाते हैं इसी कबर बेस करके या complete movie बनी है movie action और fantasy activity से भरी पड़ी है और इस movie को IMDb rating देती है 10 में 5.4 और last और नमबर 1 पर हम बात करेंगे Exodus Gods and King movie को release की गए थी 2014 में और movie based drama and action activity के उपर movie की स्टोरी शूरू होती है message से जोकी अपने kingdom को बचाना चाते हैं और दूसरी तरफ रमा और जोकी उनके ignis रहते हैं और इसी बीच Gods का आकरमन भी इस movie में आप देख पाएंगे कि God अपना प्रलय किस तरह दिखाते हैं इन दोनों kingdom सर movie की स्टोरी बहुत जादा इंट्रेस्टिंग है और movie fantasy और action activity से भरी बड़ी है और इस movie को IMDb rating देती है 10 में 6 तो friends उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का countdown पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो please मेरे चैनल को subscribe करें लाइक का बड़न जरू दबाए और comment हम से जरू शेयर करें तो फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ नए countdown के साथ खुश रहिए healthy रहिए गुडबाए